Hello friends, welcome back to my channel Kids Feather Hub और मैं प्रतिभा आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आई हूँ। जी हाँ, ये बच्चों पे है और सभी पेरेंट्स की ये प्रॉब्लम लगभग बनी ही रहती है कि उनका बच्चा जो है दिन में तो सो जाता है पर रात को सही टाइम सोता नहीं है, सही तरीके से सोता नहीं है। अगर वो सो गया है तो मिडनाइट में उठ जाता है या फिर जल्दी से सो नहीं पाता है। ये ऐसे क्या प्रॉब्लम हो सकती है जो बच्चे के साथ होती है और जिसकी वजह से उसकी नींद डिस्टर्ब होती है? अगर उसकी नींद डिस्टर्ब होती है तो आपकी भी होती है एज ए पेरेंट्स। जी हाँ, तो आप भी नहीं सो पाते हैं। तो आप ऐसे कौन से उपाय कर सकते हैं जिसकी वजह से आपका बच्चा जो है घर में आराम से सोए और जिससे आपकी भी नींद डिस्टर्ब ना हो और उसे भी रिलैक्स और बहुत ही अच्छी हेल्दी नींद मिल जाए। तो इस मैं ऐसे आज यहाँ पे पाँच टिप्स बताने वाली हूँ जिससे आप अपने बच्चे की जो नींद है उसको कैसे रेगुलर और कैसे फिट एंड फाइन रख सकती हैं। हाँ, फिट एंड फाइन हेल्थ को ही नहीं, नींद को भी रखना पड़ता है। तो बच्चों को हम कैसे फिट फाइन रख सकते हैं, उनकी नींद को कैसे हेल्दी कर सकते हैं, इसकी कुछ उपाय हैं जो मैं इस वीडियो में लेके आई हूँ। अक्सर गर्मी और सर्दी में अक्सर ऐसा होता है कि बच्चे दिन में तो सो जाते हैं पर रात में जब हम उनको सुलाते हैं तो वो मिडनाइट में उठ जाते हैं, एकदम से डिस्टर्ब होते हैं। उन्हें कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम होती ही है जिसकी वजह से उनकी नींद डिस्टर्ब होती है। आ, आपने कभी देखा होगा कि अगर आप भी जल्दी रात में उठते हैं तो आपके साथ भी कुछ प्रॉब्लम ही होती है, तभी आप मिडनाइट में उठ जाते हैं और फिर आप उसके बाद अच्छे से नींद नहीं ले पाते हैं। तो यही प्रॉब्लम बच्चों के साथ भी आती है। तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे उनकी नींद रेगुलर अच्छे से बनी रहे, आइए बताते हैं और बात करते हैं उन फाइव टिप्स के बारे में। सो फर्स्ट मेरा यही पॉइंट है कि आप स्लीपिंग पैटर्न का फॉलो करें। जी हाँ, स्लीपिंग पैटर्न क्या होता है, देखिए जब हम बच्चा, कभी-कभी ऐसा होता है कि शाम टाइम में बच्चा, आ, हमने पढ़ाई करा दी उसको, खा, पढ़ाई कराने के बाद वो खेल के भी आ गया, आ, इसके बाद हम वो कहने लगता है कि मम्मा मुझे नींद आ रही है, मैं थक गया हूँ, मैं थोड़ा सोना चाहता हूँ। तो पेरेंट्स कहते हैं कि ठीक है बच्चा है, अगर वो थक गया है सोना चाहता है तो उसको सोने देते हैं, वो सो जाता है। इसके बाद वो जब बाद में उठता है फिर आप उसको खाना खिलाते हैं। इसके बाद जब आप उसको सोने के लिए कहते हैं तो कैसे सोएगा जब वो अभी शाम को इवनिंग में एक नींद ले चुका है। तो आप ऐसा ना करें, आप क्या करें, आप उसको डायरेक्ट रात में एक टाइम बनाइए, जिस टाइम उसको सोना है उसी टाइम पे उसको सुलाएं। और हाँ, उसको सुलाने से पहले उसका पेट भरा होना चाहिए, भूखा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर भूख लगी होगी, पेट नहीं भरा होगा तो भी रात में वो भूख के कारण उठेगा। तो उसको अच्छे से खाना खिला के और उसको अच्छे से जो भी आप स्टोरी वगैरह सुनाते हैं उसको सुना के फिर आप उसको अच्छे से एक अच्छे से नींद दे दीजिए, वो फिर पूरी रात उसी तरीके से सोता रहेगा। सेकंड मेरा ये पॉइंट है कि आप कमरे का टेम्परेचर एकदम बराबर रखिए। जी हाँ, आप कमरे का टेम्परेचर तो हम बराबर रख ही सकते हैं, नेचर का भले ही नहीं कर सकते हैं। अगर ठंडी है तो हम उसको कमरे को गर्म रख सकते हैं, अगर गर्मी है तो कमरे को कूल कर सकते हैं। ऐसी हमारे पास फैसिलिटी प्रोवाइड है तो हम अगर एसी का भी प्रयोग करते हैं तो हम देखते हैं टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ना हो या फिर बहुत कम ना हो। अगर ब्लोअर का आप यूज़ करते हैं तो भी आप देखिए कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा या बहुत कम ना हो, जिसकी वजह से बच्चे को दिक्कत हो। और ठंडियों में खासकर इस चीज़ को आपको ध्यान में लेके चलना है कि बच्चा किस तरीके के कपड़े पहना हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग आपको टेम्परेचर रखना है। सो थर्ड मेरा पॉइंट है कि आप बच्चों के कपड़ों का विशेष ध्यान दीजिए। जी हाँ बच्चों अगर गर्मी में हैं तो उनको कपड़े हल्के दीजिए, उनको कॉटन के कपड़े दीजिए और रात में आप कोशिश करिए कि उनको जो है सोने के टाइम उनका कॉस्ट्यूम चेंज कर दीजिए, उनके कपड़े चेंज कर दीजिए, क्योंकि सोने के टाइम रिलैक्स होकर बच्चे को सोना चाहिए और उस टाइम के कपड़े वो बिल्कुल रिलैक्स और एकदम ढीले ढाले अच्छे से होते हैं और बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े नहीं पहनाने चाहिए सोने के टाइम। अगर ठंडी है तो भी बच्चों को बहुत ज़्यादा कपड़े पहना के नहीं सुलाना चाहिए कि हाँ गर्म है, ठंडी है तो आप सॉक्स भी पहना दिए, कैप भी पहना दिए, दो तीन स्वेटर पहना दिए, फिर उसको आप कंबल में लिटा रहे हो तो उसको और ज़्यादा गर्म लगेगी और इससे क्या होता है, पसीना निकलता है अंदर और बाहर अगर ठंडा ठंडा गर्म मिल के उसको सर्दी होने का भी डर रहता है। तो आप कपड़ों को बहुत ही ध्यान रख के बच्चों को वियर करिए। और हाँ जब भी आप वियर करें, कोशिश यही करिए कि रात के टाइम के कपड़े उसके अलग ही रखिए, जो वो सोते टाइम पहनेगा। मेरा पॉइंट है कि आप बच्चों की मालिश करके उनको सुलाएँ। जी हाँ मालिश से बहुत सभी को रिलैक्स मिलता है, बड़े हो छोटे सभी को रिलैक्स मिलता है। अगर बच्चों की आप मालिश करते हैं तो बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करते हैं और उनकी दिन भर की थकान एकदम से रिमूव हो जाती है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर बच्चा आपका छोटा है तब तो आप उसके तलवे में मालिश, हाथ में मालिश, हथेली में इस तरीके से करके उसको तो सुला ही सकते हैं। बड़े बच्चे हैं उनको भी आप मालिश करके देखिए, उन्हें भी बहुत रिलैक्स फील होता है। तो बच्चों को सोने के टाइम हल्की सी आप मसाज या मालिश कर दीजिए, जिससे बच्चे को सोने के टाइम बहुत रिलैक्स फील होता है। मेरा पॉइंट है कि अगर आप बच्चे को सुला रहे हैं तो जी हाँ, थोड़ा प्यार से सुलाइए, डांट के नहीं। अगर वो अच्छे से चेयरअप होके या खुश होके सोता है तो वो उसके लिए बहुत ही हेल्दी नींद होती है। अगर आपकी डांट से वो सोया है तो उसे अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि आप अपने बच्चे का सोने का एक टाइम टेबल जरूर बनाएं, उसका फिक्स टाइम जरूर रखें, पूरे दिन का उसका टाइम टेबल जरूर बनाएं, उसका एक फिक्स टाइम सोने का जरूर रखें, जिससे बच्चे को जो है सारी चीज़ें उसके हैबिट में शामिल होती हैं और आपको भी बार बार डांट नहीं लगानी पड़ती है और बच्चा भी अपने टाइम के अकॉर्डिंग ही काम करता है। तो ये कुछ मेरे फाइव टिप्स थे जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट थे आ, मेरे ख्याल से एक हेल्दी नींद को पाने के लिए। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं इसी तरीके के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।